हेलो दोस्तों, state bank of india के एटीएम से पैसा निकालते हैं तो थोड़ा ज़्यादा सावधान रहिएगा। वजह, देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक ने एटीएम से मनी विड्रॉल को लेकर नया नियम जारी किया है। कहा है कि अपर्याप्त बैलेंस के कारण फेल हुए हर ट्रांजैक्शन पर अब यूजर को फाइन भरना होगा। माने आपके बैंक अकाउंट में जितना पैसा है, एटीएम से निकालते वक्त उससे ज़्यादा अमाउंट डाल रहे हैं तो अव्वल तो आपका वो ट्रांजैक्शन फेल होगा ही, फिर इस फेल हुए ट्रांजैक्शन के लिए बैंक आपसे भी पैसा वसूलेगा। कितना? बीस रुपये प्लस GST. ये जुर्माना तभी भरना होगा जब आपका ट्रांजैक्शन अपर्याप्त बैलेंस के कारण फेल हुआ हो। बाकी किसी तकनीकी खामी की वजह से या एटीएम में कैश न होने की वजह से अगर ट्रांजैक्शन फेल होता है तो बैंक आप पर जुर्माना नहीं लगाएगा, ये उनकी गलती है। अब इस जुर्माने से कैसे बचे? एक ही तरीका है, अपने अकाउंट बैलेंस में जानकारी रखें और उसकी लिमिट में ही एटीएम से मनी विड्रॉल करें। अकाउंट बैलेंस की जानकारी के लिए एसबीआई को मिस्ड कॉल करके पता किया जा सकता है या फिर उनके मैसेज सेवा का उपयोग किया जा सकता है। कस्टमर केयर कॉल करके भी बैलेंस जान सकते हैं। एटीएम पर पैसा निकालने से पहले भी वही अकाउंट बैलेंस चेक कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन एसबीआई इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ से जानकारी ले सकते हैं। एटीएम की बात हुई है तो एक पुरानी लेकिन काम की जानकारी भी देती है। एसबीआई के मेट्रो सिटी कस्टमर्स को महीने की आठ फ्री ATM transaction मिलते हैं, फाइव SBI ATM से और तीन अन्य बैंक के एटीएम से। वहीं नॉन मेट्रो सिटी कस्टमर्स के लिए ये सीमा दस फ्री ATM transaction की है, पाँच SBI ATM से और पाँच अन्य बैंक के एटीएम से। इससे ज़्यादा लेन देन पर बैंक चार्ज लेता है। पिछले साल भी बदला था बड़ा नियम। एसबीआई सितंबर 2020 में ये नियम लाया था कि अगर आपको एसबीआई के एटीएम से दस हज़ार या उससे ज़्यादा रकम निकालनी है तो उसके लिए सिर्फ पिन डालना काफ़ी नहीं होगा। आपको बैंक में रजिस्टर्ड कराए गए मोबाइल नंबर पर आए वन टाइम पासवर्ड ओटीपी को भी एटीएम में एंटर करना होगा, तभी पैसा निकलेगा। एसबीआई का कहना है कि वो एटीएम से निकासी को और भी सुरक्षित बनाने के लिए कदम उठा रहा है। आरबीआई की एक रिपोर्ट बताती है कि डिजिटल लेन देन के चलते साल 2018-19 में करीब इकहत्तर हज़ार करोड़ रुपए के बैंकिंग फ्रॉड हुए। इससे पहले साल 2017-18 में ये आंकड़ा करीब इकतालीस हज़ार करोड़ रुपए का था। इसलिए अब डिजिटली ट्रांजैक्शन और ATM transaction को सुरक्षित बनाने पर जोर दिया जा रहा है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को Subscribe अवश्य करें। धन्यवाद।